देखिए, आपको बता दें कि राम मंदिर के लिए 14 लाख इन्होंने डोनेट किया और हनुमान फिल्म की जो टोटल आमदनी हुई है वो 14 करोड़ रुपए है। 14 लाख रुपए उन्होंने राम मंदिर के लिए दान दे दिए, चूँकि पहले उन्होंने एक कमिटमेंट किया था, उसको ये फॉलो कर रहे हैं। मैं आपको बता रहा हूँ, ये बुलेट ट्रेन की रफ्तार पे चल रही है फिल्म, आ, इतनी तेज़ लोग देख रहे हैं और 3 दिन में ये आप समझ लीजिए कि इतनी कमाई हो जाना और छप्पड़ फाड़ करके कमाई हो रही, छप्पड़ फाड़ करके। इस फिल्म की ये पोजीशन है कि इस फिल्म ने ये कहा कि हनुमान पे चूँकि बनाई, अब भगवान राम के प्रति, तो देखिए फिल्में भी आप समझ लीजिए कि इधर बन रहा उसके पहले ही तैयार हो गए। फिल्में हमेशा किसी घटना या किसी उसके बाद में हुई है। ये इतिहास का पहला कि राम मंदिर बन रहा है उसके पहले और फिल्म ने ये कर दिया, तो ये अपने आप में एक चीज़ है।
नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं HDV News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। एक बार फिर से साउथ इंडस्ट्री बॉलीवुड पर भारी पड़ती हुई नजर आ रही है। दरअसल साउथ की फिल्म रिलीज हुई है हनुमान, जिसने की बॉक्स ऑफिस पर पूरी तरीके से तहलका मचा दिया है। थिएटर्स में आलम तो ये है कि ऑडियंस जो है वो जय श्री राम के नारे लगा रही है। इसी के साथ ही अगर हम बात फिल्म के मेकर्स के द्वारा जो अनाउंसमेंट किया गया था उसकी बात करें तो उन्होंने अपना वादा पूरा किया है। दरअसल फिल्म के मेकर्स ने यह अनाउंस किया था कि इस फिल्म के एक-एक टिकट से 5 रुपए कलेक्ट किए जाएंगे और इसकी कमाई राम मंदिर को डोनेट की जाएगी। अब जो है पहले दिन की कमाई सामने आ चुकी है और इसी के बाद मेकर्स ने 14 लाख रुपए राम मंदिर के लिए डोनेट कर दिया है। ये अपने आप में एक बड़ा फैसला लिया गया है पूरी फिल्म इंडस्ट्री के लिए और एक बार फिर से साउथ ने बॉलीवुड को आईना दिखा दिया, उस बॉलीवुड को जो कि हिंदुओं की आस्था का, हिंदुओं के देवी देवता का हर वक्त मजाक उड़ाया करते थे। फिलहाल इस वक्त मौजूद है हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार अजय जी। आ, सर स्वागत है आपका। देखा होगा कि फिल्म हनुमान रिलीज हो चुकी है थी-, थिएटर्स में। आलम यह है कि उसने तमाम फिल्मों को पीछे छोड़ दिया है और बहुत ही कम बजट की ये फिल्म बनी है। हम जानना चाहेंगे कि अब तक इस मूवी ने कलेक्शन कितना किया है और जिस तरीके से बातें सामने आ रही है कि 14 लाख रुपए राम मंदिर के लिए डोनेट किया गया है, तो इसमें आपका पर्सनल ओपिनियन क्या है?
देखिए, आपको बता दें कि राम मंदिर के लिए 14 लाख इन्होंने डोनेट किया और हनुमान फिल्म की जो टोटल आमदनी हुई है वो 14 करोड़ रुपए है। 14 लाख रुपए उन्होंने राम मंदिर के लिए दान दे दिए, चूँकि पहले उन्होंने एक कमिटमेंट किया था, उसको ये फॉलो कर रहे हैं। आप देखिए कि दो, पहले दिन और दूसरे दिन जो ही भैया, तो उन्होंने तुरंत ही वो पेमेंट उनके लिए नियत कर दिया। इसके अलावा आपको बतलाना है कि उनकी स्थिति जो है दिन पे दिन हनुमान फिल्म की अच्छी होती जा रही। फर्स्ट डे उसकी कमाई दो दशमलव पंद्रह करोड़ रुपए थी, दो करोड़ पंद्रह लाख रुपए थी। उससे दूसरे दिन जो है कल जो कमाई आई है वो अट्ठासी दशमलव सैंतीस परसेंटेज बढ़ गई। कल जो कमाई आई है वो आई है चार दशमलव पाँच करोड़, मतलब दो दिन की जो कमाई हो गई छः दशमलव दो करोड़ हो गई, छः दशमलव दो करोड़ हो गई। अब आपको बतलाना है कि टोटल जो कमाई आई है वो आई है चौदह करोड़। इन्होंने क्या किया कि उसमें चौदह लाख रुपए अलग कर दिए। अब आपको बताना है इस वीकेंड तक जो है वो 75 करोड़ आने की संभावना, 75 करोड़, 75 करोड़ का मतलब हो गया कि और अभी तीन चार रोज़ के अंदर ये 50 करोड़ क्रॉस कर जाएगी। आपको बताना है, आप देख लीजिएगा जो पोजीशन होगी ये राम मंदिर पे कम से कम एक निश्चित तौर पे दस पंद्रह करोड़ रुपए ये पे करने के लिए हो जाएंगे। चूँकि इस फिल्म का इतनी सक्सेस फिल्म है, लोग देखने की भीड़ लगी हुई। दूसरी आपको बताना है तेलुगु भाषा की सुपर हीरो फिल्म है ये, प्रशांत वर्मा द्वारा लिखी हुई है, उसका डायरेक्शन भी सुपर उन्होंने किया है और इनके फादर ने भी देखी। इनके फादर ने जब देखी तो ये बताया कि हनुमान माँ अब्बाए द्वारा लिखा गया, लिया गया है। मतलब उन्होंने कहा कि हनुमान माँ बाय अब्बाए द्वारा लिया गया, मतलब इतने ज़्यादा भावुक है। उन्होंने कहा फिल्म बहुत अच्छी है, जल्दी सीधी फिल्म हनुमान पे बनाएंगे, मतलब एक डायरेक्ट फिल्म बनाएंगे। ये इस फिल्म में अंजनान नामक एक जगह दिखाई गई है जहाँ पे उनको शक्तियाँ मिलती हैं हनुमान जी को। ये आपको बता रिस्पांस देखते हुए से और सिनेमा घरों में भी बढ़ा दी गई है। सबसे बड़ी बात, अब तमाम सिनेमा घरों में डिमांड आ रही और लोगों की कंप्लेन आ रही कि हमारे सिटी में लगी नहीं, हमारे कस्बे में लगी नहीं, इसको लगाइए। तो ये जो रिस्पांस आ रहा है, ये रिस्पांस जो अभी जो दिख रहा है, इससे कई गुना ज़्यादा आएगा। जब वो लोअर उस पर जाती है, कस्बों या उसमें जाती है छोटे शहरों में, तो ज़्यादा रिस्पांस मिलता है। इसका मतलब डिमांड, तो इसकी डिमांड बढ़ रही है। मैं आपको बता दूं, जैसे संतोषी माँ फिल्म थी, काफ़ी दिन तक चलेगी, चली थी, ये भी ऐसी फिल्म की पोजीशन है और ये होगी। मैं आपको बता रहा हूँ, ये बुलेट ट्रेन की रफ्तार पे चल रही है फिल्म, आ, इतनी तेज़ लोग देख रहे हैं और तीन दिन में ये आप समझ लीजिए कि इतनी कमाई हो जाना और छप्पड़ फाड़ करके कमाई हो रही, छप्पड़ फाड़ करके लोग फिल्म देख रहे हैं। इसमें प्रशांत वर्मा की माइथोलॉजी पर हनुमान फिल्म आई है। ये बारह जनवरी को रिलीज़ हुई थी और जो आज की पोजीशन है अभी तक की, आपको बता रहे हैं तीसरे दिन की अभी तक की, सुबह के करीब ग्यारह बारह बजे तक की, तो आपको बतलाना है कि ये स्थिति ये है कि पहले दिन बॉक्स ऑफिस में टोटल ओवरसीज़ वगैरह मिला लेंगे आठ दशमलव पाँच करोड़ रुपए की कमाई हुई थी। शनिवार को बारह दशमलव पैंतालीस करोड़ के ओवरसीज़ हैदराबाद, बॉम्बे, ये सब मिला करके आपको बतला की, की, की कमाई हुई थी। और इस कैटनिकी की अर्ली रिपोर्ट के अनुसार से तीन दिन में चार दशमलव चौंतीस करोड़ का कलेक्शन कल लिया गया है। तीसरे दिन मतलब आज चार दशमलव चौंतीस करोड़ का कलेक्शन कर लिया गया। तो कुल कमाई अगर पहले से आप टोटल जोड़ेंगे तो twenty eight point ninety nine crore मतलब पच्चीस करोड़ रुपए हो गई है। तो ये जो थी कि ये हफ्ते में जो सेवन डे पे ये सेवेंटी फाइव करोड़ रुपए बन जाएगी। ये आर के स्टूडियो जो मशहूर स्टूडियो है माना हुआ आर के स्टूडियो में, और जो इसके प्रोड्यूस जो इसको किया है ये वेंकट कुमार जेट्टी ने किया है। वेंकट कुमार जेट्टी माने हुए वो है और वो हान लाभ को सहने की उनकी बहुत बड़ी क्षमता है। सबसे बड़ी बात ये है। खैर ये तो फिल्म प्रॉफिट में जा रही है और जाएगी। स्टार कास्ट आज तेजा सज्जा ने लीड रोल में किया है और आपको बताना है इस फिल्म से जो मैसेज जा रहा वो बहुत ज़्यादा इस समय राम मंदिर का वो चल रहा है। और ये देखिए पूरा माहौल आपको बता रहे हैं, पूरा माहौल जो है वो आप समझ लिए थिएटर से ले करके आम लोगों तक, मॉरिशस तक में दो, दो घंटे की छुट्टी कर दी गई मॉरिशस में बाईस, बाईस जनवरी को। तमाम स्थानों पे छुट्टियां हैं। कर्नाटक जैसे Congress की सरकार में वहाँ मंदिर पुतने शुरू हो गए, जबकि Congress जो है नेतृत्व विरोध कर रहा, वहाँ जा नहीं रहा। पूरे यूपी में उस दिन छुट्टी है, तमाम स्थानों पर। बंगाल में आप समझ ले, बंगाल में राम मंदिर के प्रति इतनी ज़बरदस्त आस्था है कि वहाँ पे बड़ा बाज़ार सब जगह अभी से सजना शुरू हो गया। कोठारी बंधुओं का वहाँ स्पेशल निमंत्रण दिया गया है और उन लोगों के वहाँ नाम है। तो बंगाल के लोग कह रहे हैं कि ये तो हमारा मंदिर है, हमारी कुर्बानी। मगर आपको बता रहे हैं तमाम लोग एक यज्ञ है, इस यज्ञ में हमेशा शुरू से रहा है कि तमाम युगों से जब भी कोई यज्ञ हुआ तो राक्षस भी रहे, राक्षसों ने विघ्न दिया, मगर ये यज्ञ ऐसा होगा जो राक्षस होंगे, राक्षस प्रवृत्ति के लोग, वो आप देखिएगा बाहर हो जाएंगे और जो यज्ञ से जो धुआं निकलता है उसमें आप समझ ले लोग बादल में समा जाते हैं। और प्रकोप शुरू हो गया, जो जो राम मंदिर और यज्ञ के खिलाफ हैं उनके प्रकोप शुरू हो गए, ये आचार्य प्रमोद कृष्ण ने कहा और सही बात है, आप समझ लीजिए। तीसरी बात आपको बताना है, इस फिल्म की ये पोजीशन है कि इस फिल्म ने ये कहा कि हनुमान पे चूँकि बनाई, अब भगवान राम के प्रति, तो देखिए फिल्में भी आप समझ लीजिए कि इधर बन रहा उसके पहले ही तैयार हो गए। फिल्में हमेशा किसी घटना या किसी उसके बाद में हुई है। ये इतिहास का पहला कि राम मंदिर बन रहा है उसके पहले और फिल्म ने ये कर दिया, तो ये अपने आप में एक चीज़ है। अगर यही चीज़ रहती, देश में कायम रहती, तो आज पोजीशन बहुत। दूसरी आपको बता रहे हैं, तेलुगु, तमिल, कन्नड़, सबसे बड़ी बात है जैपनीज़ में कोरिया ने मांगी, कोरिया से अच्छी इनकी ओवरसीज़ की कमाई हुई है, तमाम कंट्रियों ने मांगी सब। और जो आपको बता रहे हैं हकीकत है कि हमारे ग्रंथ अगर कहीं जीवित हैं तो तमिल और तेलुगु वगैरह में, कन्नड़ में भी हुई और हमें साउथ के उनका मिलना। आप मानिए कुछ सच है कि रजनीकांत की जब फिल्म आती है अपने आप छुट्टी हो जाती और फिल्मों के लिए लोग छुट्टी कराते हैं। तो साउथ की फिल्मों को अगर हम वो देंगे तो नॉर्थ और साउथ का कुछ भी हो, नॉर्थ के जितने भी लीडर हैं, जितने भी हीरो हैं, इनकी कोई बहुत ज़्यादा बड़ी इज्जत नहीं, इन्होंने कोई काम नहीं किया साउथ के लोगों ने। आप N T Rama Rao, M G Ramachandra, Jayalalithaa ने जो काम किया, अम्मा रसोई, एक से एक पूरी पूरे सिंचाई विभाग विभाग को पैसा उन्होंने दिया था एन टी रामा राव, पूरे सिंचाई का बजट जब वो राजनीति में नहीं थे, उन लोगों ने काम किया। उनकी फिल्में भगवानों पे आधारित है। हम लोगों के लिए शर्म की बात है कि हम लोग ऐसी फिल्मों को देखते रहें जो काल्पनिक है, ये फिल्म वो है। अब तो हम लोगों को ऐसा देखना चाहिए, क्योंकि पूरा देश एक है और उत्तर में रिस्पांस मिल रहा है, कुछ लोग लगे हुए हैं। और ऐसे समय आप समझ लीजिए जिस समय इंटरनेशनल लेवल पे दबाव है और कई कंट्रियां, चाइना जैसी देश, पाकिस्तान जैसे देश दूसरे फिल्मों को और तथाकथित कुछ छद्म धर्मनिरपेक्ष लोग वो दूसरे फिल्मों को ज़्यादा प्रेफरेंस दे रहे हैं, उनके अंदर जागरूकता है और वो देखने जा रहे हैं। ऐसे समय जब विजय सेतुपति की और कैटरीना कैफ, कैटरीना कैफ जैसी वो उनकी फिल्म मेरी क्रिसमस इस समय आई है तो ईसाई समाज सब देख रहा है और ईसाई समाज एक एक पहुंच रहा है। अच्छी बात है, ईसाई समाज पहुंच रहा है। इस समय उनका टाइम भी बड़ा दिन है, नया नए, और उसमें एक एक आप सुन लीजिए समाज फैमिली के साथ पहुंच रहा। वो लोग कॉलेज में, स्कूल में जितने उनको, उससे बच्चे लगातार जा रहे हैं, लोगों को टिकट दी जा रही। तो मेरी किस्मत से ऐसे समय ऐसी फिल्म से टक्कर लेना हनुमान का बहुत बड़ी बात है। दूसरी आपको बताएं, धनुष की captain, captain Miller, captain Miller film आई है धनुष की, उसके लिए पूरा माहौल है आपसे उनका पूरा पूरा नेटवर्क लगा हुआ। और महेश बाबू की गुंटूर कारम लगी हुई है, गुंटूर कारम के लिए ज़बरदस्त आप समझ लीजिए। ऐसे समय हनुमान जैसी फिल्म आना और सक्सेस होना, जिसके साथ आज कुछ भी हो, मैं आपको फिर बतला रहा हूँ, इनके साथ उतना नेटवर्क नहीं जितना स्ट्रांग नेटवर्क इस देश में कम्युनिस्टों का है और लोगों का है। हकीकत यह है कि उनके पर तो ऐसे उसमें समर्थन देना चाहिए, क्योंकि देश के लिए हनुमान का एक बहुत बड़ा नाम है। और हनुमान जीवित थे, हनुमान जीवित थे, हनुमान तब भी जीवित थे, अब भी हैं, कलयुग में भी रहेंगे और हर द्वापर में भी थे और सतयुग में भी थे। आप समझ लीजिए पांच लोग जीवित हैं, उन पे दिखाई जा रही है। परशुराम जीवित हैं, अश्वत्थामा जीवित हैं, नारद जी जीवित हैं जो पत्रकार थे, और हनुमान जीवित हैं। रामचंद्र जी और सब लोग जो हैं वो सब आप समझ लीजिए बड़े बड़े और लोग आए, दानिश्वर आए, वो पर्दा कर गए, हनुमान जीवित। इसलिए जीवित फिल्म को, ये जीवंत है, ये फिल्म वास्तव में लाइव है, जीवंत, जिसको जीवंत फिल्म कहते हैं, इसको ज़रूर देखना चाहिए। दूसरे अन्य मजहब के लोगों को भी देखना चाहिए।
फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के अजय पत्रकार जी ने अपनी राय रखी और अगर आप भी थिएटर्स में फिल्म हनुमान देखने जा रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।